So welcome to my channel guys. इस बार में डिस्कस करेंगे RRB technician selection procedure के बारे में, इन डिटेल्स डिस्कस करेंगे। ये जो टॉपिक है मैंने पिक किया है कमेंट सेक्शन से। आप में से बहुत कैंडिडेट्स मुझे ये सवाल बार बार पूछे हैं, मैंने इसी रिलेटेड सवाल बार बार पूछे हैं, तो सोचा इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाया जाए। उम्मीद है ये वीडियो अगर आप फर्स्ट से लास्ट तक पूरा देखेंगे और ठीक से समझेंगे तो सिलेक्शन प्रोसीड्योर रिलेटेड आपका कोई डाउट नहीं रहेगा। सिलेक्शन प्रोसीड्योर समझने से पहले क्वालिफिकेशन के बारे में एक क्लियर नॉलेज आपको होना चाहिए। देखिए, Technician की क्या क्वालिफिकेशन है, एक साल या फिर दो साल duration ITI course pass certificate आपके पास होना चाहिए, या फिर टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ में आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ ट्वेल्थ पास सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और असिस्टेंट लोको पायलट के लिए क्या है, इलेवन एक साल या फिर दो साल ड्यूरेशन आईटीआई कोर्स, या फिर तीन साल ड्यूरेशन डिप्लोमा कोर्स, या फिर चार साल ड्यूरेशन बीटेक या फिर बीई कोर्स पास सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो फिर आप Technician या फिर ए असिस्टेंट लोको पायलट के लिए एलिजिबल है। अभी बहुत सारे कैंडिडेट्स या फिर बहुत सारे लोग यही नहीं जानते कि Technician फिर या फिर ALP के लिए एक साल का भी कोई कोर्स होता है आईटीआई में, जो सर्टिफिकेट होने से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर प्रॉपर वीडियो डिस्कस करूंगा, मतलब जो जो क्वालिफिकेशन है पार्ट बाय पार्ट डिस्कस करूंगा, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। देखिए अभी चलते हैं सीधा मुद्दे पे। ये पहले आपको जो सिलेक्शन प्रोसीड्योर है उसमें पहले आपको तो एप्लीकेशन करना पड़ेगा। अप्लाई करने के बाद आपका स्क्रूटिनी होगा एप्लीकेशन, फिर जाके आपका फर्स्ट जो एग्जाम होगा वो क्या है, सीबीटी ऑन यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ऑन। यही ये दोनों के लिए सेम है, मतलब जो अभी जितना तक अब मैं बता रहा हूँ ये Technician एंड ALP के लिए कॉमन होगा, मतलब एक ही साथ एग्जाम होगा, अलग से कुछ नहीं होगा। एक साथ ALP एंड Technician का सेम पेपर पेपर होगा, सेम दिन ही होगा, अलग से कुछ नहीं होगा। ये आप कॉमन टेस्ट आप बोल सकते हैं एक तरह से। ये ऑल ओवर इंडिया बेसिस है, मतलब ये अलग से कोई बोर्ड वाइज नहीं होगा। CBT on all over India basis competition करने करके आना होगा आपको, मतलब मेरिट में आना होगा। 75 मार्क्स के टोटल क्वेश्चन है और टोटल जो ड्यूरेशन है एग्जाम ड्यूरेशन वो 60 मिनट का ड्यूरेशन है। और इसमें आपको जो मिनिमम क्वालिफिकेशन नंबर है वो 40% जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 30%, एससी के लिए 30% और 20% एसटी के लिए, 25% एसटी के लिए। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इसी मार्क्स मिलेगा तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे, नहीं, मिनिमम है नंबर, इसके ऊपर आपको कट ऑफ में आने के लिए आपको वो नंबर मिलना होगा आपको।
फिर इसमें से देखिए जो सीबीटी ऑन आपका हो गया, फिर आपका सीबीटी टू के लिए आपको अगर क्वालिफाई करेंगे तो कॉल लेटर भेजा जाएगा। सीबीटी ऑन से कितना कैंडिडेट सीबीटी टू में जाएगा? 15 टाइम्स कैंडिडेट। किसका 15 टाइम्स? वैकेंसी का 15 टाइम्स। समझिए कि 100 के आपका वैकेंसी है तो आपको 1500 कैंडिडेट सीबीटी टू के लिए बुलाएगा। तो इसमें से क्या है, इसमें से दो पार्ट है, एक है पार्ट ए एंड सेकंड है पार्ट बी। पार्ट ए क्या है? पार्ट ए में आपको 100 मार्क्स की क्वेश्चन और 90 मिनट्स का टाइम, एंड पार्ट बी में 75 मार्क्स की क्वेश्चन और 60 मिनट टाइम। देखिए ये पार्ट बी जो है एक क्वालिफाई राउंड है, इसमें से आपको 35% मार्क्स मिनिमम लाना होगा। को, कोई भी रिजर्वेशन पार्ट बी में नहीं है, आपको मिनिमम 75 में से 35% मार्क्स आपको लाना होगा। फिर आपका अगर इसमें क्वालिफाई, फिर आपका क्वालिफाई माना जाएगा और क्वालिफाई होने से ही आपका पार्ट ए का खाता चेक किया जाएगा, नहीं तो उधर ही आप डिस्क्वालीफाई हो, होके हो जाएंगे। तो ये तो आप समझ गए कि क्वालिफाई राउंड क्या है, इसका नंबर भी कोई मेरिट में नहीं आएगा। अभी पार्ट ए में जो नंबर आपको मिलेगा वो आपका मेरिट लिस्ट में आएगा, तो इंपॉर्टेंट है पार्ट ए, आपको पार्ट बी थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है, पर आपको क्वालिफाई के लिए मिनिमम 35% मार्क्स मिलेगा, इस हिसाब से आपको पढ़ाई करना है। इसमें भी देखिए क्या है, आपको जनरल के लिए 40% और 30% एस ओबीसी के लिए, सिक्स, एस सी के लिए 30%, एस टी के लिए 25% minimum qualification number, qualify number. और जो मैंने बता दिया ऑलरेडी कि सब कैटेगरी के लिए पार्ट बी में 35% नंबर है। देन आपका इस ये भी देखिए सीबीटी टू भी ये भी कॉमन है, ALP एंड Technician के दोनों के लिए ये एग्जाम देना होगा। मतलब अगर समझिए कि कोई कैंडिडेट आईटीआई पास है, आईटीआई के पास लेटरल एंट्री दे के डिप्लोमा किया है, फिर बीटेक किया है, फिर वो क्या है उनका अगर प्रेफरेंस, ये समझना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, उनका अगर अगर प्रेफरेंस समझिए कि आप आपका अगर प्रेफरेंस Technician पहले होगा तो आपको आपको इधर तक तो एग्ज़ाम देना ही होगा। और आपका अगर पहला प्रेफरेंस, आपको तो दोनों ही सिलेक्ट करना होगा, मतलब सिलेक्ट अगर चाहे तो कर सकते हैं। आपका पहला प्रेफरेंस अगर Technician है तो आप इधर तक तो आप, आपको एग्ज़ाम देना ही होगा। पर आपका अगर पहला ALP है और सेकंड Technician रखे हैं तो भी आपको इधर तक देना होगा, मतलब ये तक, ये C B T one C B T two तक कॉमन है। देन क्या है, then psycho test, psycho test होगा। अभी देखिए जो सीबीटी टू है उसमें से 8 टाइम्स कैंडिडेट, मतलब वैकेंसी का 8 टाइम्स कैंडिडेट, यानी 100 वैकेंसी रहा तो 100 गुना 8, 800 कैंडिडेट जाएगा सीबीटी साइको टेस्ट। अभी तो इसको कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी आपका सीबीएटी बोलते हैं, तो ये देना होगा। देखिए इसमें क्या है, साइको में आपका टोटल पाँच बैटरीज होगा, ईच बैटरीज में आपको मिनिमम 42% नंबर पाना होगा, फिर आपका क्वालिफाई माना जाएगा। इधर ही आपका एक चेंजेस हो जाएगा। जो कैंडिडेट्स का पहला प्रेफरेंस ALP है उनको, और सेकंड प्रेफरेंस है Technician, उनको साइको एग्जाम देना होगा। ऐसा नहीं है कि वो साइको एग्जाम नहीं हुआ, नहीं दे, देंगे, साइको एग्जाम देना होगा। अगर कोई कैंडिडेट का पहला ऑप्शन है Technician और सेकंड है ALP, then उनको ये साइको एग्जाम देना नहीं होगा। मतलब चाहे तो नहीं दे सकते, अगर चाहे तो उनका उनका ये ऑप्शन है उनके लिए। फिर अगर वो ये साइको एग्जाम नहीं देंगे तो आपको ALP में इधर से ही आपका ALP से आप बाहर हो जाएंगे, मतलब आपके लिए बस Technician पोस्ट अवेलेबल है। पर अगर आप साइको एग्जाम में बैठेंगे, मतलब आपको साइको एग्जाम एक तरह से देना होगा। आप अगर एब्सेंट कर गए तो आपको आपको ये Technician में मिल जाएगा, ठीक है, पर आपको ये एग्जाम देना होगा। फिर देखिए आपको आप इधर तक भी आपको अगर आपका क्वालिफिकेशन ITI या फिर ITI इसके बाद डिप्लोमा है तो आप ITI qualification से आप Technician के लिए एलिजिबल है, ALP के लिए भी एलिजिबल है। तो आप दोनों इस, इस इधर तक आपको तीन एग्जाम पूरा कंप्लीट करना होगा। फिर देखिए, फिर आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इधर ही इधर ही आपको थोड़ा ट्विस्टिंग है इसमें। अगर आपका साइको में आपका सेकंड ऑप्शन रहा Technician, फिर आप साइको में अगर छट जाएंगे और आपका क्वालिफिकेशन है ITI, तो आप तो Technician के लिए भी एलिजिबल है और उस कट ऑफ मार्क भी आप पार कर गए, तो आपको साइको में फेल कर गए तो फिर आप Technician के लिए पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। मतलब अगर कट ऑफ आपका सही रहा तो आप आप Technician में आपका जॉब हो जाएगा, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल के लिए आपको कॉल लेटर भेजा जाएगा। पर आपका अगर ऑप्शन ALP सेकंड है और साइको में आप फेल कर गए तो आपका कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप तो Technician के लिए ऐसे ही एलिजिबल है, है ना। आप ALP के लिए बाहर निकल गए। मतलब जो कैंडिडेट साइको में फेल करेंगे या फिर एब्सेंट करेंगे उनको Technician का जॉब मिल जाएगा अगर वो Technician के क्वालिफिकेशन में पढ़ते हैं तो, मतलब ITI हो। अगर आपका डिप्लोमा क्वालिफिकेशन है, ओनली डिप्लोमा, तो आप ITI में आप Technician के लिए एलिजिबल नहीं है और आप साइको में भी फेल कर गए तो आप पूरा ये सिलेक्शन प्रोसीजर से बाहर निकल जाएंगे, आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं होगा। पर आपका क्वालिफिकेशन अगर ये डिप्लोमा या फिर बीटेक दोनों के बात ही मैं कर रहा हूँ, अगर आपका क्वालिफिकेशन आईटीआई है तो आप Technician और ALP दोनों के लिए एलिजिबल है। उसमें आपको आपका अगर साइको में फेल कर गए आप तो Technician मिल जाएगा, अगर साइको में फेल ना कर गए और आप तो फिर आपका जो ऑप्शन है वो प्रेफर कर किया जाएगा। मतलब आपका, आपका अगर क्वालिफिकेशन ALP है तो आपको ALP का जॉब मिलेगा, या फिर आपका अगर प्रेफरेंस Technician पहले है और आप दोनों में पास, पास कर गए तो आपको Technician की जॉब पहले मिलेगा। तो क्लियर हो गया, ये डाउट क्लियर हो गया। अगर इस, ये, अगर इसमें कोई अब फिर भी डाउट रहा तो कमेंट में पूछिए। देखिए नेक्स्ट क्या, मेडिकल में। अगर मेडिकल में देखिए, मेडिकल में जो ए टू में ए वन में जो स्टैंडर्ड है वो सब चेक होगा। फिर ए वन के बाद आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड के ऊपर डिपेंड करेगा कि अगर ए वन में आप नहीं रहे तो आपका मेडिकल ए टू लिखा जाएगा। आपका मतलब जो डॉक्यूमेंट्स हो, तैयार होगा रेलवे बोर्ड से वो ए टू लिखा जाएगा मेडिकल। और आप Technician में मिल गए, आपका Technician का मेडिकल है ए टू, तो आप Technician का जॉब आपको मिल गया। बट आप ALP में, ALP पहला प्रेफरेंस रहा और आप साइको में फेल, साइको भी पास कर गए और आपको मेडिकल में आपको अनफिट हो गए, तो भी आपको Technician की जॉब मिलेगा, बाहर नहीं निकल जाएंगे। मतलब आईटीआई वालों के लिए बहुत गोल्डन जुबली है ये। आईटीआई वालों को अगर ठीक ठाक पढ़ाई किए और मेरिट लिस्ट में आ गए ना तो, तो बाहर निकलना ना, उनको छटना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि आईटीआई को दोनों पोस्ट के लिए एलिजिबल है आईटीआई कैंडिडेट। इसलिए मेडिकल में अनफिट हो गए, ए वन मेडिकल स्टैंडर्ड नहीं रहा, तो फिर A two, A two medical standard से वो Technician की जॉब उनको मिल जाएगा। अगर साइको में भी फेल कर गया फिर भी आपको Technician का जॉब मिल जाएगा। इसीलिए जो आईटीआई वाले कैंडिडेट है हमेशा प्रेफरेंस में दोनों ही रखिए, ALP Technician दोनों ही रखिए, किसी में किसी ना किसी में भी आपको मिल जाएगा। अच्छा, अभी जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो तो बताना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए अभी एक बात करेंगे, जो टेन प्लस टू से Technician, Technician में अप्लाई किए हैं, मतलब सेकंड ऑप्शन या फर्स्ट ऑप्शन वो रखे हैं। जैसे मेरा था, मेरा टेन प्लस टू साइंस से है, तो मैंने Technician पहले रखा था, सेकंड में ALP रखा था। Technician में मुझे नहीं हुआ तो ALP में हो गया। अगर ऐसे ही आपके लिए भी सेम है, अगर Technician में आपको नहीं होगा तो ALP में होगा, पर इसमें आपका थोड़ा लेट हो जाएगा, क्योंकि Technician का मेरिट लिस्ट निकलेगा उसमें आप नहीं हो, नहीं आपका नाम आएगा तो आप Technician ALP में आपका नाम आएगा, इसलिए ये मेरिट लिस्ट निकलने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आपको थोड़ा लेट हो जाएगा इसमें। नहीं तो अगर अब मेरा आपका अगर ALP पहला प्रेफरेंस रहेगा तो पहले ही आपको ALP मिल जाएगा, तो थोड़ा स्पीड से ये काम होते हैं। अभी आपका अगर टेन प्लस टू रहा और आप साइको में फेल कर गए, फिर भी आपका Technician कैटेगरी में आपको माना जाएगा कि Technician के लिए आप योग्य है, और उसमें भी आपको काट ऑफ पार करना होगा। टेन प्लस टू का जो काट ऑफ है बहुत ही हाई जाता है, क्योंकि सिर्फ दो एस एंड सिग्नल टेलीकम्युनिकेशन ये पोस्ट के लिए वो एलिजिबल है इसमें, इसलिए बहुत ही काट ऑफ हाई जाता है इसका। तो ठीक से पढ़ाई करना होगा। ये तो रहा मोटा मोटी जो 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 बात था। अगर इसमें भी आपका कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट्स में पूछिए, डिटेल्स पे उसके ऊपर कुछ वीडियो लाऊंगा ज़रूर, और फाइनली आपका पैनल लिस्ट में नाम आ जाएगा। सो नेक्स्ट वीडियो में वीडियो ज़रूर देखिए, इसमें आपका क्वालिफिकेशन के ऊपर डिटेल्स डिस्कस करूंगा, क्योंकि क्वालिफिकेशन भी आपको समझना ज़रूरी है। ये जो जितना भी डाउट है कमेंट जो क्वालिफिकेशन देखेंगे तो उसमें वो भी क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।